निजी अस्पतालों में जिसमें हम अपना इलाज करवाने के लिए जाते हैं, या फिर यूं कहें कि जिनके पास ज़्यादा पैसे होते हैं वो सरकारी अस्पताल छोड़कर निजी अस्पतालों का रुख करते हैं। क्यों रुख करते हैं? क्योंकि वहाँ पर आपको सुविधा सरकारी अस्पतालों से कुछ अच्छी मिल जाती है, बेहतर मिल जाती है, आपकी केयर बहुत अच्छे से होती है, आपकी देखभाल अच्छे से होती है। लेकिन ऐसे लापरवाही के मामले, निजी अस्पतालों से जुड़े हुए लापरवाही के मामले बहुत बार देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर मैं हमारे Karnal की बात करूं तो एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया था। वो मामला ये था कि एक डेड बॉडी की नाक चूहा खा गया था, जिस खबर ने पूरे Karnal को हैरान करके रख दिया। लेकिन अब लापरवाही से जुड़ा हुआ एक और बड़ा मामला हमारे हरियाणा के पानीपत जिले में देखने को मिला है। पानीपत जिले के हार्ट एंड मदर केयर अस्पताल में 2 दिन के नवजात बच्चे को कुत्ते खा गए, आवारा कुत्ते खा गए। अब आप सोच रहे होंगे कि 2 दिन का नवजात बच्चा, यानी कि जिस बच्चे ने अभी इस दुनिया में सिर्फ पाँव ही रखा था, अभी वो इस दुनिया में आया ही था, उसने इस दुनिया में बहुत कुछ करना था, देखना था, बल्कि अस्पताल से अभी तो उस बच्चे ने घर भी जाना था, लेकिन घर जाने से पहले अस्पताल के अंदर से ही वो बच्चा कैसे कुत्तों के पास चला गया। मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये मामला पानीपत से जुड़ा हुआ है, जिसमें यूपी के कैराना के रहने वाला परिवार, जिसमें रहने वाली महिला की डिलीवरी होनी थी 25 तारीख को, 25 जून को वो पानीपत पहुंचती है अपने परिवार के साथ। वहां पर वो डिलीवरी के लिए पहुंची थी, बच्चे को पैदा करने के लिए पहुंची थी और बड़ी उम्मीदों के साथ पहुंची थी कि मेरे घर बच्चा होगा, उसके बाद हम बड़े धूमधाम से बच्चे को घर लेकर जाएंगे। वो बच्चा 2 दिन का होता है, क्योंकि 25 तारीख को जिस दिन वो अस्पताल में एडमिट होती है, उसी तारीख रात को वो बच्चे को जन्म दे देती है। बड़ा ही सुंदर, बड़ा ही मासूम सा बच्चा जिसे वो इस दुनिया में जन्म देती है। जैसे ही 27 तारीख होती है, यानी कि बच्चा 2 दिन का होता है, रात होती है, रात में वो बच्चा अपनी माँ से अलग बताया जा रहा है, शायद उसकी दादी उसके साथ सोई हुई थी, बच्चे की रिश्ते में लगने वाली ताई उसके साथ सोई हुई थी। जैसे ही दादी और ताई की आंख लग गई, उन्हें नींद आ गई, वो सो गई। और जैसे ही जब उनकी आंख खुलती है, रात 2:15 बजे का समय बताया जा रहा है, 2 से 2:30 बजे के बीच का समय बताया जा रहा है, 2:15 बजे जब उनकी आंख खुलती है, बच्चे की दादी की आंख खुलती है और वो देखते हैं और देखकर हैरान हो जाते हैं कि नवजात बच्चा उनके पास नहीं है। अब सोचने वाली बात यह है कि जो बच्चा अभी अभी इस दुनिया में आया है, आखिर वो कहाँ चला गया। प्राथमिक तौर पर अस्पताल में हर कोई ये सोचता है कि हो सकता है बच्चे को डॉक्टर ले गए हों, हो सकता है बच्चे को कोई नर्स ले गई हो, या फिर बच्चे को माँ के पास ले गए हों, या फिर ये भी हो सकता है कि बच्चे की चोरी हो गई हो, क्योंकि अक्सर ऐसे मामले देखने को मिलते हैं कि अगर कोई बेटा हो तो उसकी चोरी भी कर ली जाती है। लेकिन आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि वो बच्चा कहाँ मिलता है। जब परिवार वाले इधर उधर ढूंढते हैं, सीसीटीवी फुटेज खंगालते हैं, आसपास की जगह पर ढूंढते हैं, तो अस्पताल के पास ही एक खाली प्लाट में वो अपने बच्चे को, छोटे से बच्चे को कुत्ते के मुंह में देखते हैं। और आप समझिए कि उस दादी पर क्या बीती होगी, उस ताई पर क्या बीती होगी, परिवार के तमाम सदस्यों पर क्या बीती होगी। और जब ये बात उसकी माँ को बताई गई तो माँ तो बेहोश हो गई। जब उसकी माँ ने ये सुना कि उसका बच्चा इस अस्पताल में नहीं बल्कि कुत्ते के मुंह में था, उस बच्चे को कुत्ते के मुंह से छुड़वाकर तुरंत अस्पताल लेकर आया जाता है, डॉक्टर्स को दिखाया जाता है, डॉक्टर उसे मृत घोषित कर देते हैं, पुलिस को मौके पर बुलाया जाता है, पुलिस शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हाउस भेजती है। 2 दिन के नवजात बच्चे को पोस्टमार्टम हाउस भेजने की नौबत आ गई। आप समझिए कि एक निजी अस्पताल की कितनी बड़ी लापरवाही रही। अब सवाल ये उठते हैं कि क्या वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड नहीं थे? सवाल ये भी उठते हैं कि क्या कुछ उनके सुरक्षा के इंतजाम है? अगर बच्चे ऐसे कुत्ते उठाकर ले जाते हैं, अस्पताल में कुत्ते घूम रहे हैं, तो सुरक्षित कौन है? बच्चे तो वहाँ पर बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। परिवार वालों का इस पूरे मामले में क्या कुछ कहना है, पुलिस का क्या कुछ कहना है, वो आप सुनिए।
पता चला मैं तो ऐसा पता चला कि जब हम लौट रहे वहाँ से, उन्होंने एकदम महसूस दिया कि अब कुत्ता ले गया, जब पता लगा था हमें तो
कितने दिन का बच्चा था?
करीबन 4-5 दिन का आसपास होगा।
तो कौन सी बिल्डिंग पे चले गया?
यहीं से इस कमरे में से ही।
फर्स्ट फ्लोर पे।
हाँ, फर्स्ट फ्लोर है।
तो यहाँ कोई सिक्योरिटी वाले और कोई था नहीं?
सिक्योरिटी तो शायद इसमें है ही नहीं दिखे अंदाजा करो, हो भी सका पक्का नहीं मुझे पता है नहीं। और तो इन्हें पता होगा स्टाफ को, इन सब बात हो रहा।
कहाँ मिला फिर ये बच्चा?
उधर प्लॉट में, इधर प्लॉट है एक वहाँ से।
सर क्या मामला था सर ये?
ये बच्चा था जिसका जन्म हुआ था हॉस्पिटल में, जो उन्होंने बताया भाई डिलीवरी के लिए लेके आए थे, बच्चे ने जन्म दे दिया।
हम्म।
जन्म देने के बाद फिर उन्होंने जो लिखवाया उसके अकॉर्डिंग ये बता रहे हैं ये बच्चा हमारा एक्सपायर हो गया।
क्या बताया सर फिर उन्होंने? कैसे हुआ सर?
उसको अपनी दादी के पास लेटा हुआ था रात को, उसको वहाँ हॉस्पिटल से कुत्ते उठा के ले गए, वो एक कुत्ता।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
हाँ जी, सब हॉस्पिटल के बाहर।
शव कहाँ मिला सर अभी?
हाँ जी, ये खरमाण का यूपी कराना के पास,
बाहर मिला है। तो कहाँ का परिवार है सर ये? यूपी। अच्छा, तो ये पानीपत में पहुँचे थे सर?
ये पानीपत में उसका इलाज कराने के लिए पहुँचे थे। हाँ जी, ये अंसल गेट पे।
अच्छा, कहाँ हॉस्पिटल कहाँ में आया सर ये? गेट।
हाँ जी।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।